तो इस वीडियो में आपको सिलेबस बताने वाला हूँ। तो ये जो फर्स्ट ईयर का सिलेबस मैं बताने वाला हूँ इस वीडियो में, तो ये जो सिलेब-, सिलेबस बताने वाला हूँ ये कौन-कौन से ट्रेड का है, तो चलिए पहले मैं ये बता देता हूँ कि ये कौन-कौन से ट्रेड के लिए है सिलेबस। तो ये जो जिस ट्रेड के लिए है वो है electrician और wireman, ITI electrician और wireman, junior technical schools, electrical supervisor course, इन सब के लिए ये सिलेबस फर्स्ट, ईयर का होने वाला है। First class competency certificate and first and second year diploma student. तो आईटीआई के लिए electrician और wireman के लिए ये सिलेबस है। तो चलिए मैं बता देता हूँ फ़र्स्ट ईयर में आपको कौन-कौन से चैप्टर्स पढ़ने हैं। तो पहला चैप्टर तो है ये सब के लिए है सेफ्टी एंड फर्स्ट एड, ये आपको हर ट्रेड में पढ़ना है सेफ्टी एंड फर्स्ट एड। फिर आपका आता है ट्रेड टूल्स, मतलब कि आप जिस ट्रेड में हैं उस ट्रेड का ही आप केवल टूल्स पढ़ें। अगर आप electrician में हैं यहाँ पर पूरा टूल्स दिया रहेगा, लेकिन आपको अपने ही ट्रेड के टूल्स पढ़ने हैं। फिर आपका थर्ड चैप्टर आ जाता है फंडामेंटल ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। इलेक्ट्रिसिटी के फंडामेंटल्स पढ़ने हैं, जैसे इंट्रोडक्शन, I S definition. फिर आपको यहाँ पर देख सकते हैं वायर्स केबल, ये पढ़ने हैं। फिर आपको फोर्थ जो चैप्टर है अंडरग्राउंड केबल सिस्टम, ये आपको पढ़ना है, अंडरग्राउंड केबल सिस्टम पढ़ना है। फिर आपका जो फाइव चैप्टर है law of resistance, Ohm's law और किरचॉफ्स लॉ, ये लॉ ऑफ रेसिस्टेंस है, ओम्स लॉ और किरचॉफ्स लॉ, ये पढ़ना है। फिर आपका आ जाता है यहाँ पर सिक्स्थ चैप्टर है magnetism and electromagnetism and capacitor, इसको आपको पढ़ना है। यहाँ पर टॉपिक भी दिया गया है, मैं टॉपिक नहीं बता रहा हूँ, आप वीडियो को पॉज करके टॉपिक भी देख सकते हैं, नोट डाउन कर सकते हैं। फिर यहाँ पर सेवेंथ चैप्टर है एसी सर्किट सिंगल फेज, फिर आपका आता है पॉलीफेज। फिर नाइन्थ चैप्टर है आपका केमिकल इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। फिर आपका टेंथ चैप्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसीलिए मैं यहाँ पर ये रेड मार्क लगाया हूँ। हाउस वायरिंग, हाउस वायरिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप हंड्रेड परसेंट देकर पढ़िएगा या फिर रट लीजिएगा। फिर आपका आता है अर्थिंग, फिर इल्यूमिनेशन, फिर आपका आता है इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट, फिर आपका आ जाता है इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस। यहाँ पर आप देख सकते हैं फोर्टीन्थ चैप्टर क्या है, इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस। फिर आपका जो लास्ट चैप्टर पढ़ना है ट्रांसफार्मर। इतना आप चैप्टर पढ़ लेते हैं मतलब तो आपका पूरा जो सिलेबस है ये हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो जाएगा। आपको टोटल चैप्टर फिफ्टीन पढ़ने हैं फ़र्स्ट ईयर में। अगर आपको सेकंड ईयर का जानना है, सेकंड ईयर के टॉपिक्स क्या है, क्या चैप्टर पढ़ने हैं, तो मेरा अगला वीडियो देखें।